की कोशिस करो एज वन कंसिडर आर्बिट हाइयर वेल्व अफ एन इन हाइड्रोजन एटम इलेक्टिक पोटेंचियल इनर्जर अब देखो यह हाइड्रोजन एटम है यहां से एक रेडियस है फिर दूसरा रेडियस है और तीसरा रेडियस नहां होता है तो एन इस उकॉल और यहीस फैरी इसतर तो जब मैं मैं मॉट्स से दूर जाता हूं यह हमारा मॉझे से जब प्यारे बचों मरे मैं में नुक्ल्स से दूर जाता हूं तो प्रिंस resumes दिट कम होती है स्पीड देल उसटी यह कं होती है तो Kinetic ॉस लॉजिक से पोटेंशियल के बारे में फ्रीडिक्ट करना है तो यह से इंगाल सकते होremos आन誼 और पोटेंशियल नर्जी की सम होती है अब टोटन एनर्जी इनक्रीज होती जब प्रिंसपल नाटम नममर बढ़ेगा तो टोटल इनटी तभी इंक्रीज हो सकती है जब या तो ओगी काइनेटिक energy, decrease हो रहे है, तो potential energy को increase होना पड़ेगा, तभी तो जाके total energy increase होगी, तो potential energy increase होगी, एक तरीचा तो यह और दूसरा formula हो गया, ठीक है, तो formula है कि energy in nth orbit, total energy minus 13.6, मायनस 13.5 यहां से और यहां से n square upon z square यह electron volt अब जो total energy है जो total energy है minus times kinetic energy is equal to potential energy by 2 तो यह ब्रमास्थ formula है इसको याद कर लो जो total energy है minus times kinetic energy दो potential energy क्या दी होती है तो जो potential energy है तो टाइम्स टोटल एनर्जी के एक्कोल होगी अब टोटल एनर्जी निगेटिव है तो टो टाइम्स माइनस 13.6 N स्कॉर और Z स्कॉर एलेक्टान गोल्ट यह पोटेंशियल एनर्जी है इस एक्स्प्रेशन से आप लगा सकते हो जो पहला वला लोजिक था ज्याद आच्छा है यहन की वेल्वा बढ़ाओगे तो यह जो टोटल एनर्जी एक मिनिट थोड़ा सा यहां से मैंने गलत लिए तो एनर्जी यहां से आप देखोगे तो एन एसक्कार और Z स्कॉर भो तो यहां से आजाएगा जाहेगा Z एसक्कार एन एसक्कार अगर प्रिंसिपल क्याटम पोटेंचिल एनर्जी है वह लेस निंगेटिव होगिया समझेडा ना एंकी बढ़ाँ तुटाइश नेर्जी लेस निगेटिव होगी होगी मतलब पोटेंचियल एनर्जी इंक्रीच करेगी मतलब सक्से और फॅशंय तो आप इसको दूनों तरह से सॉल्व कर सकते हो अगर आप depth में पढ़ाई किये हो concept में पढ़ाई किये हो conceptual पढ़ाई किये हो सही से समझे हो subject को तो बहुत